अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज हमारा लेक्चर जो है वो प्रैक्टिकल प्रोग्रामिंग पे होगा कि हम Visual Basic 6 में प्रोग्रामिंग जो है वो कंप्यूटर पे कैसे कर सकते हैं, हम प्रोग्राम कंप्यूटर पे कैसे इम्प्लीमेंट कर सकते हैं। उसके लिए आपको software चाहिए होगा Visual Basic 6। अब जनरली तो हम इंस्टॉल करते हैं software, लेकिन हमारे पास एक पोर्टेबल वर्जन है जो कि बहुत लाइट वेट है, आपको इसको इंस्टॉल नहीं करना पड़ेगा। आपको जस्ट अपने कंप्यूटर पे क्या करना, आपको अपने कंप्यूटर पे कॉपी करना और ये इसने एग्जीक्यूट हो जाना। आप इस पर डबल क्लिक करके जब इसको ओपन करेंगे तो आपके पास ये एक इस तरह की ऑप्शन आएंगे। अब इसमें दो ऑप्शन है, रजिस्ट्री की और रन Visual Basic 6। जब आप फर्स्ट टाइम कर रहे होंगे तो आपको रजिस्ट्री की पे क्लिक करना पड़ेगा, आपको रजिस्ट्री की ऐड करनी पड़ेगी। नेक्स्ट टाइम के लिए आप उसके बाद ऑनवर्ड्स आप रन Visual Basic 6 पे कर सकते हैं। अब चूँकि मैंने पहले ही की ऐड की हुई है तो मुझे डायरेक्टली जो है वो Visual Basic 6 पे क्लिक करना, तो मैं इस पर जब तो मेरे पास वो software ओपन हो जाएगा। अब इसमें हम क्या कर सकते हैं, इसमें हम सारे अपने प्रोग्राम बना सकते हैं। अब आप सबसे पहले आपको एनवायरनमेंट समझनी ज़रूरी है कि ये आपका प्रोग्राम चलता कैसे है, ये इसमें कौन कौन से ऑप्शंस हैं आपके पास। ये आपको फॉर्म वन नज़र आ रहा है। फॉर्म वन आपकी वो इंटरफेस विंडो है जहाँ पे आप सारी डिज़ाइनिंग करेंगे, जिस पे आप बटन ड्रॉप कर सकते हैं, आप टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ कर सकते हैं, लेबल्स वगैरह ड्रॉ कर सकते हैं। ये सारे आपके क्या होंगे, सारे आपके इसी फॉर्म के ऊपर आएंगे। अब वो बटन वगैरह पड़े हुए कहाँ पे हैं, वो आपको ये लेफ़्ट साइड पे आपको पैलेट नज़र आ रहा है जिसमें आपके पास सारे कंट्रोल बॉक्सेस आपको मौजूद हैं। अब इसमें जो हमने यूज़ करना है वो हमने क्या यूज़ करना है, हमने कमांड बटन यूज़ करना है। हम इस पर क्लिक करते हैं और हम क्या करेंगे, हम ड्रॉ कर लेते हैं। अब कमांड बटन, कमांड बटन का नाम सबसे पहले क्या है, वो कमांड वन है। अब हमारा फॉर्म पे क्या डिज़ाइन हो गया, एक बटन डिज़ाइन हो गया है। हम इस पर जब डबल क्लिक करेंगे तो हमारे पास वो एक विंडो ओपन हो गई है जहाँ पे हम अपना प्रोग्राम लिख सकते हैं। ठीक है, अब आपको वो नज़र आ रहा होगा वही कोड जो क्लास में आपको पढ़ाया जाता था, सिखाया जाता था कि आपने प्रोग्राम एक लिखना कैसे, तो इसमें वही है private sub command one underscore click and सब आ गया। अब इनके दरमियान में हमने अपना अपनी लॉजिक लिखनी है, तो लॉजिक लेट से हम बेसिक एक बेसिक सा प्रोग्राम लिखते हैं, मैसेज बॉक्स hello world का। अब hello world हमने हेलो लिखा। अब इसको एग्जीक्यूट करना तो आपके पास ये बटन है स्टार्ट का, या तो आप यहाँ से कर सकते हैं या आप रन पे जाके स्टार्ट पे क्लिक कर सकते हैं। तो आपने स्टार्ट पे जब क्लिक किया तो आपके पास क्या आ गया, आपके पास एक वो फॉर्म आ गया जो आपने डिज़ाइन किया था, वो एक एप्लीकेशन की फॉर्म में ओपन हो गया है। अब इसमें क्या हो रहा है आपके पास, आपके पास एक कमांड बटन है, आप इस पर डब क्लिक करेंगे तो आपका कोड एग्जीक्यूट कौन सा होगा, वो आपका ये वाला कोड एग्जीक्यूट हो जाएगा जो आपने कोड लिखा हुआ है। अब ये इवेंट ड्रिवन प्रोग्रामिंग की एग्जांपल है कि आपने क्या किया, आपने इवेंट लिखा है, इवेंट आपका क्या है, क्लिक होना, और उसके रिस्पॉन्स में कोड क्या है, मैसेज बॉक्स डिस्प्ले होना। तो हम इस पर क्लिक करते हैं तो आप देख रहे हैं कि आपको hello world नज़र आ रहा है। ठीक है, अब ओके किया तो मैसेज बॉक्स क्लोज हो गया। दोबारा हम क्लिक करेंगे तो दोबारा वही मैसेज आ जाएगा। अगर हमने अपने मैसेज को चेंज करना तो हम इसको क्लोज़ करेंगे, हम मैसेज को चेंज करते हैं, और फिर से स्टार्ट पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास अब दोबारा से हम जब इस पर क्लिक करेंगे तो वो हेलो ग्रीटिंग्स आ गया, नया मैसेज आ गया जो भी हमने इसमें लिखा था। अब लेट से आप कहते हो कि आपने कोई प्रोग्राम बनाना है जिसमें आपने क्या करना, आपने एक नंबर का स्क्वायर कैलकुलेट करना है, तो नंबर का स्क्वायर कैलकुलेट करने के लिए आपको एक वेरिएबल चाहिए होगा इंटीजर, आपको उसमें इनपुट लेनी है तो हम इनपुट बॉक्स यूज़ करते हैं। हम मैसेज बॉक्स में हम कहते हैं कि result is equal to result is equal to हम एम परसेंट यूज़ कर रहे हैं क्योंकि हम एक स्ट्रिंग से या हम एक मैसेज से स्विच कर रहे हैं किस में, हम वैल्यू में, तो हमारे पास ए स्क्वायर कैलकुलेट हो जाएगा। अब हम जब स्टार्ट पे क्लिक करते हैं तो अब आप देखेंगे कि जब हमने कमांड बटन पे क्लिक किया तो एक इनपुट बॉक्स आ गया है। इनपुट बॉक्स में मैसेज क्या है, इंटर नंबर, नंबर जो हमने मैसेज दिया, हम यहाँ पे वैल्यू एंटर करते हैं फोर। अब हम क्लिक इस पे करेंगे, हम ओके करते हैं जब, तो वो फोर जो था वो हमारा ए में स्टोर हुआ और उस फोर का स्क्वायर कैलकुलेट हो गया, फोर इंटू फोर सिक्सटीन हमारा मैसेज बॉक्स में, में वो मैसेज डिस्प्ले हो गया, result is equal to sixteen. Okay किया, वो मैसेज भी हमारा क्लोज हो गया, प्रोग्राम क्लोज हो गया। अब दोबारा से हम एग्जीक्यूट करते हैं, हम वैल्यू एंटर करते हैं सेवन, ओके प्रेस करते हैं तो सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन आ गया। तो ये अब आपका क्या प्रोग्राम था, ये बहुत बेसिक प्रोग्राम था जिसमें आप क्या कर रहे हो, आप एक नंबर का स्क्वायर कैलकुलेट कर रहे हो, किसके थ्रू, इनपुट बॉक्स और मैसेज बॉक्स के थ्रू। अब लेट से आप कहते हो कि जी हमने इनपुट बॉक्स या मैसेज बॉक्स नहीं यूज़ करने, हमने टेक्स्ट बॉक्स यूज़ करने हैं, तो टेक्स्ट बॉक्स भी आपके पास मौजूद है। यहाँ पे आप टेक्स्ट बॉक्स पे क्लिक करते हैं, टेक्स्ट बॉक्स ऐड करते हैं। अब इस टेक्स्ट बॉक्स का नाम क्या है, टेक्स्ट वन। दूसरा हम टेक्स्ट बॉक्स ड्रॉ करते हैं, उसका नाम क्या है, टेक्स्ट टू। अब हमने कोड पे डबल क्लिक इस पर किया तो हम वापस उसी कोड में आ गए कमांड वन में। हम यहाँ पे इनपुट बॉक्स की जगह टेक्स्ट वन डॉट टेक्स्ट लिखेंगे, तो इसका मतलब है कि हम टेक्स्ट वन जो है हमारा टेक्स्ट बॉक्स वन जो है उसका टेक्स्ट वैल्यू किधर डालो, ए में। और हमने यहाँ पे क्या करना है, text two dot text is equal to A multiply A. अब जब आप स्टार्ट पे क्लिक करेंगे तो आपका कोड जो एग्जीक्यूट होगा वो यहाँ से वैल्यू पिक करके क्या करेगा, वो स्क्वायर कैलकुलेट करके इसमें दूसरे टेक्स्ट बॉक्स में स्टोर कर देगा। लेकिन चूँकि हम एक पोर्टेबल वर्जन यूज़ कर रहे हैं, यहाँ पे इस पोर्टेबल वर्जन में टेक्स्ट बॉक्सेस वाला पोर्शन सही चलता नहीं है, प्रोग्राम क्रैश हो जाता है। लेकिन जब आप इसको Visual Basic को इंस्टॉल करते हो, इंस्टॉलेबल किसी फाइल से यूज़ करते हो, तो फिर वहाँ पे टेक्स्ट बॉक्सेस ठीक चल जाएंगे। लेकिन आपकी बेसिक प्रोग्रामिंग स्किल के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए आप इनपुट बॉक्स और मैसेज बॉक्स यूज़ करते रहें तो आपका ये प्रोग्राम ठीक चलता रहेगा। क्योंकि ये पोर्टेबल वर्जन है तो आपके लिए कुछ इंस्टॉलेशन वाले जो झंझट है आपको उसमें नहीं जाना पड़ेगा। तो आपका क्या होगा, आपके सारी प्रोग्रामिंग की जितनी भी प्रैक्टिसेस है वो आपकी इसके थ्रू हो जाएगी। तो स्टूडेंट्स, ये हमारा आज का बेसिक एक ट्यूटोरियल था कि आपने कैसे Visual Basic प्रोग्राम को यूज़ करके एक आपने अपनी प्रोग्रामिंग स्किल शार्प करनी है। तो अब इसमें आपका कोई भी क्वेश्चन हो तो आप क्या कर सकते हो, आप नीचे कमेंट्स में पोस्ट कर सकते हो, आप व्हाट्सएप पे भी मैसेज करके पूछ सकते हो या आप ईमेल भी कर सकते हो। Thank you so much, अल्लाह हाफिज़।